तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही है कि दुनिया के सबसे ताकतवर और सबसे पहला फिफ्थ जनरेशन के फाइटर Aircraft है अमेरिका के F-22 और इवन अमेरिका के इस Aircraft के बराबर का कोई भी Aircraft ना ही चाइना और ना ही रशिया की तरफ़ से अब तक बनाना संभव हो पाया। पर दोस्तों, आज मैं आप लोगों को ऐसा एक फाइटर Aircraft के बारे में बताऊँगा जो खाली अमेरिका के F-22 के बराबर का नहीं है, बल्कि इसे मात देने का भी क्षमता रखता है। दोस्तों, ये फाइटर Aircraft है Northrop YF-23 और दोस्तों, ये Aircraft F-22 के साथ ही डेवलप हुआ था और इसे एक समय F-22 के कॉम्पिटिटर के रूप में भी देखा जा रहा था। तो दोस्तों YF-23 के बारे में डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों YF-23 असल में Northrop ग्रुमन और मैकडोनल्ड डगलस कंपनी के द्वारा बनाया गया single seated twin engine stealth fighter aircraft के एक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन का डिज़ाइन था, जिसे बेसिकली यूनाइटेड स्टेट के Air Force के लिए ही डिज़ाइन किया गया था। दोस्तों, ये उन दो फाइटर एयरक्राफ्टों में से एक है जिन्हें अमेरिका के Advanced Tactical Fighter Aircraft के प्रोजेक्ट में फाइनलाइज किया गया था। पर आखिरकार Northrop ग्रुमन के इस टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन को लॉकहीड मार्टिन YF-22 के सामने हार मानना पड़ा और फाइनली YF-22 को अमेरिका के द्वारा Advanced Tactical Fighter Aircraft के प्रोजेक्ट में चुना गया, जो बाद में F-22 का शक्ल लिया। दोस्तों Northrop ग्रुमन कंपनी की तरफ़ से टोटल ऐसे दो प्रोटोटाइपों का निर्माण किया गया है, जिनमें से एक का नाम Black Widow II, जबकि दूसरे का नाम Gray Ghost है। दोस्तों 1980 के दशक में अमेरिका को अपने पुराने हो चुके एयरक्राफ्टों को रिप्लेस करने के लिए एक नया और आधुनिक जनरेशन के फाइटर Aircraft चाहिए था। उस समय अमेरिका के सामने सबसे बड़ा चैलेंज सोवियत यूनियन की तरफ़ से डेवलप किया हुआ सुखोई 27 और Mikoyan MiG-29 जैसे fighter Aircraft था। दोस्तों, अमेरिका की तरफ़ से इन एयरक्राफ्टों के चैलेंज को देखते हुए अपनी आवश्यकताओं को सामने रखा गया और अमेरिका की आवश्यकताओं को देखते हुए कई सारे कंपनियों की तरफ़ से अपने अपने प्रपोजल को सामने लाया गया। दोस्तों, ऐसे ही प्रपोजल में अमेरिका के द्वारा Northrop ग्रुमन और लॉकहीड मार्टिन कंपनी को चुना गया, जहाँ पे Northrop ग्रुमन और मैकडोनल्ड डगलस जैसे कंपनी द्वारा एकत्रित होकर YF-23 जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों के ऊपर काम करना शुरू किया गया तो वहीं पे लॉकहीड मार्टिन, बोइंग और जनरल डायनामिक के साथ मिलकर YF-22 जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों के निर्माण की तरफ़ आगे बढ़ा। दोस्तों YF-23 एयरक्राफ्टों को अगर देखा जाए तो ये अपने कॉम्पिटिटर के मामले में मतलब YF-22 के मामले में अधिक स्टेल्थियर और अधिक फास्टर है, पर थोड़ा कम एजाइल है। और दोस्तों, इन्हीं वजह से 1991 में अमेरिकी Air Force की तरफ़ से YF-22 के प्रोटोटाइप को चुना गया, जिसे बाद में लॉकहीड मार्टिन के द्वारा F-22 रैप्टर के नाम से डेवलप किया गया। दोस्तों, अमेरिकी नेवी की तरफ़ से उस समय यह भी जानकारी दिया गया था कि Air Force के ATF मतलब Advanced Tactical Fighter Aircraft के कॉन्सेप्ट को नेवी के द्वारा भी आगे बढ़ाया जाएगा ताकि F-14 जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों को रिप्लेस किया जा सके। पर बाद में नेवी की तरफ़ से इस प्रोजेक्ट को भी रद्द कर दिया गया और YF-23 के जो दो प्रोटोटाइप थे उसे आखिरकार म्यूज़ियम में रख दिया गया। दोस्तों 80 के दशक में सोवियत यूनियन की तरफ़ से कई तरीके के नया फाइटर एयरक्राफ्टों के कॉन्सेप्ट को सामने लाया गया था, जिनमें सुखोई 27 और मिग 35 ऐसा Aircraft था जिसका काउंटर लगभग दुनिया के किसी भी देश के पास नहीं था। उस समय अगर अमेरिकी बेड़े को देखा जाए तो इन एयरक्राफ्टों के काउंटर बैलेंस में अमेरिका के पास जहाँ पे एफ़ एटीन, एफ़ फिफ्टीन और एफ़ सिक्सटीन जैसे फाइटर Aircraft था तो वहीं पे अमेरिका को ऐसे एयरक्राफ्टों का आवश्यकता था कि इन एयरक्राफ्टों के मुकाबले ज़्यादा खतरनाक और ज़्यादा टेक्नोलॉजिकली एडवांस हो। अमेरिका अपने सुपीरियरिटी को बरकरार रखना चाहता था और अमेरिका सोवियत यूनियन के ऊपर कोल्ड वॉर के जमाने में एक दबाव भी बनाना चाहता था। और दोस्तों, संभावित इसी कारण से ही फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों के कॉन्सेप्ट को आगे लाया गया, जिसके तहत अमेरिका की तरफ़ से एयरफोर्स के लिए साढ़े सात सौ फाइटर Aircraft और नेवी के लिए करीबन साढ़े चार सौ फाइटर Aircraft परचेस करने का इरादा भी बनाया गया था। पर दोस्तों वाई एफ़ ट्वेंटी टू हो या फिर वाई एफ़ ट्वेंटी थ्री हो, किसी भी प्रोजेक्ट के तहत बड़े संख्या में Aircraft अमेरिकी बेड़े में शामिल नहीं किया गया। संभावित इसका कारण यह भी हो सकता है कि जब तक इन एयरक्राफ्टों का प्रोडक्शन शुरू हुआ, तब तक सोवियत यूनियन टूट के बिखर चुका था और कोल्ड वॉर का संभावनाएँ भी खत्म हो चुका था। तो सोवियत यूनियन टूटने के बाद रशिया अमेरिका के लिए इतना बड़ा थ्रेट नहीं था और उस दरमियान संभावित इन्हीं कारणों की वजह से अमेरिका की तरफ़ से F-22 एयरक्राफ्टों को भी बड़े मात्रा में प्रोड्यूस नहीं किया गया। इवन F-22 एयरक्राफ्टों को अगर देखा जाए तो आपको पता चलेगा कि ये अमेरिकी बजट के ऊपर भी एक बहुत बड़ा दबाव है, क्योंकि एयरक्राफ्टों के ऑपरेशनल कॉस्ट और एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन कॉस्ट भी इतना अधिक है कि इस कॉस्ट में अमेरिका कई सारे अन्य फाइटर एयरक्राफ्टों को भी इस्तेमाल कर सकता है। पर फिर भी अगर देखा जाए तो F-22 अभी तक दुनिया में ऑपरेशनलाइज किया गया सबसे खतरनाक फाइटर Aircraft है। F-22 के मुकाबले सिर्फ़ YF-23 ही ऐसा Aircraft है जो इसे काउंटर कर सकता है। और दोस्तों Northrop ग्रुमैन की तरफ़ से निर्माण किया हुआ इन फाइटर एयरक्राफ्टों में कई सारे ऐसे फीचर्स है जो इन एयरक्राफ्टों को F-22 से भी खतरनाक बनाता है, लेकिन कुछ छोटे मोटे कारणों की वजह से ही इन एयरक्राफ्टों को रिजेक्ट किया गया। दोस्तों, अमेरिका की तरफ़ से एडवांस टैक्टिकल फाइटर Aircraft के प्रोजेक्ट में जिन शर्तों को रखा गया था, उनमें एयरक्राफ्टों का कॉन्फ़िगरेशन ऐसा होना चाहिए कि ये स्टेल्थियर हो मतलब इसका रडार क्रॉस सेक्शन कम हो, ताकि दुश्मन के रडार में ये देखा जाना संभव ना हो। दूसरी तरफ़ एयरक्राफ्टों के पास सुपर क्रूजिंग कैपेबिलिटी मतलब बिना आफ्टर बर्निंग के सहारे सुपरसोनिक रफ्तार में फ्लाई करने का भी क्षमता होना चाहिए। इवन एयरक्राफ्टों के हथियारों को भी लगाने के लिए इंटरनल वेपन बे का सिस्टम होना चाहिए ताकि ये कम से कम रडार सिग्नेचर जनरेट करे। वाई एफ़ ट्वेंटी टू हो या फिर वाई एफ़ ट्वेंटी थ्री दोनों ही एयरक्राफ्टों में ऐसे हर तरीके के फीचर्स को जोड़ा गया था। पर दोस्तों, अगर वाई एफ़ ट्वेंटी थ्री एयरक्राफ्टों के ओवरऑल आकार को वाई एफ़ ट्वेंटी टू एयरक्राफ्टों के साथ कंपेयर किया जाए तो ये आकार में बड़ा और ज़्यादा पेलोड क्षमता वाला Aircraft था, जो कि ज़्यादा फ्यूल के साथ लंबे दूरी तक उड़ान भी भर सकता था। दूसरी तरफ़ इन एयरक्राफ्टों में इंजनों से जनरेट होने वाले हीट सिग्नेचरों को छुपाने के लिए भी एक यूनिक डिज़ाइन किया गया था, जिसके तहत इंजनों को अंदर के तरफ़ प्लेस किया गया था और इंजनों के सामने हीट एब्जॉर्बेंट टाइल्स का इस्तेमाल किया गया था, जैसे इक्विपमेंटों का इस्तेमाल बी टू बॉम्बरों में किया गया है। दोस्तों, ये एक तरीके से इंजनों से निकलने वाले हीट को इतना कम कर देता है कि हीट सीकिंग मिसाइल या इंफ्रारेड गाइडेड मिसाइलों के लिए एयरक्राफ्टों के पीछा करना लगभग नामुमकिन होता है। पर दोस्तों, शायद यही एयरक्राफ्टों का एक ऐसा खामी के कारण बना, जिसके लिए संभावित अमेरिका की तरफ़ से वाई एफ़ ट्वेंटी टू एयरक्राफ्टों को आगे नहीं बढ़ाया गया। दोस्तों, इंजनों के प्लेसमेंट अंदर की तरफ़ होने की वजह से इंजनों के पास थ्रस्ट वेक्टरिंग नोजल का कैपेबिलिटी नहीं था, जो कि एक तरीके से अगर देखा जाए तो एयरक्राफ्टों के मैन्यूवरेबिलिटी के ऊपर असर डाल रहा था, जबकि अगर दूसरे तरफ़ से देखा जाए तो इसके वजह से एयरक्राफ्टों के stealth feature Y F twenty two से काफ़ी अधिक बन गया था और ये एक तरीके से वाई एफ़ ट्वेंटी टू के मुकाबले में ज़्यादा सेफ़ Aircraft बना था। दोस्तों, अब चलिए अमेरिका के नॉर्थ एफ़ गवर्नमेंट कंपनी की तरफ़ से निर्माण किया हुआ वाई एफ़ ट्वेंटी थ्री एयरक्राफ्टों के फीचर्स के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, ये टोटली एक सिंगल क्रू वाला Aircraft था मतलब इसे फ्लाई करने के लिए एक ही क्रू मेंबर का आवश्यकता था, जबकि Aircraft का लंबाई करीबन 20.55 मीटर मतलब 67 फीट 5 इंच के आसपास है, जबकि Aircraft का विंग स्पैन करीबन 13.28 मीटर मतलब 43 फीट 7 इंच के आसपास है, जबकि Aircraft का हाइट 4.24 मीटर मतलब 13 फीट 11 इंच के आसपास है। और इस कॉन्फ़िगरेशन के साथ Aircraft का टोटल विंग एरिया करीबन 84 मीटर स्क्वायर मतलब करीब करीब 900 स्क्वायर फीट के आसपास था। Aircraft का एम्प्टी वेट करीबन 13,154 किलोग्राम और ग्रॉस वेट करीबन 23,278 किलोग्राम के आसपास है, जबकि Aircraft के मैक्सिमम टेक ऑफ़ वेट 28,123 किलोग्राम है। और दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइपों को निर्माण करने के लिए टोटल दो अलग अलग तरीके के इंजनों का इस्तेमाल किया गया था, जिनमें एक है प्रीटी विटनी Y F one one nine जबकि दूसरा है General Electric Y F one twenty after burning turbofan, जिनमें से हर एक इंजन का क्षमता 160 किलोन्यूटन है और वाई एफ़ ट्वेंटी टू के प्रोटोटाइप में भी इन्हीं दो इंजनों के इस्तेमाल किया गया था। लेकिन आखिरकार एफ़ ट्वेंटी टू फाइटर एयरक्राफ्टों को निर्माण करने के लिए प्रिटी विटनी के द्वारा निर्माण किया हुआ इंजनों के ही अपग्रेडेड वर्जन का इस्तेमाल किया गया। दोस्तों, एयरक्राफ्टों के परफॉर्मेंस को अगर देखा जाए तो इसका मैक्सिमम हाई ऑल्टीट्यूड में रफ्तार करीबन मार्क 2.2 और इसका क्रूजर रफ्तार करीबन मार्क 1.6 के आसपास है। इवन ये Aircraft मार्क 1.6 के रफ्तार से ही सुपर क्रूज कर सकता है। दूसरी तरफ़ एयरक्राफ्टों के अगर रेंज को देखा जाए तो नॉर्थ गवर्नमेंट कंपनी के तरफ़ का दावे के मुताबिक एयरक्राफ्टों के अधिकतम रेंज करीबन 4489 किलोमीटर है, जबकि एयरक्राफ्टों के कॉम्बैट रेंज करीब करीब 1207 किलोमीटर से लेके 1287 किलोमीटर तक है। Aircraft के सर्विस सीलिंग भी करीबन 65,000 फीट मतलब करीब करीब 20 किलोमीटर के आसपास है, जबकि इसका विंग लोड कैपेसिटी भी करीब करीब 280 किलोग्राम पर मीटर स्क्वायर और थ्रस्ट टू वेट रेशियो भी करीबन 1.36 के आसपास है। दोस्तों, Aircraft के खाली टेक्नोलॉजिकल डेमोन्स्ट्रेशन का ही डेवलपमेंट किया गया था, इसलिए इसमें किस तरीके के हथियारों को प्रॉपरली इस्तेमाल किया जा सकता है इसके बारे में कोई जानकारी अवेलेबल नहीं किया गया, लेकिन कुछ जानकारियों के मुताबिक लिमिटेड कुछ हथियारों के ज़िक्र प्रोटोटाइप के साथ भी किया गया था, जिनमें प्राइमरी गन के रूप में इसमें एक 20 मिलीमीटर के एम सिक्सटी वन वल्कन कैनन और चार एम वन ट्वेंटी एमरैम या फिर चार एम सेवन स्पैरो जैसे एयर टू एयर मिसाइल के साथ साथ दो एम नाइन साइड वाइंडर जैसे short range air to air missile भी शामिल है। दोस्तों, प्रोटोटाइप में किस तरीके के एवियोनिक्स का इस्तेमाल किया गया था या फिर किस तरीके के सेंसर्स का इस्तेमाल किया गया था इसके बारे में भी कोई जानकारी नहीं है, पर संभावित ये वही एवियोनिक्स और सेंसर्स होगा जो F-22 में बाद में इस्तेमाल किया गया। तो कुल मिला के Y F twenty three aircraft America के इतिहास का एक आधुनिकतम एयरक्राफ्टों में से एक है, जिसमें कुछ खामियों की वजह से अमेरिका के द्वारा इस प्रोजेक्ट को आगे नहीं बढ़ाया गया। पर दोस्तों, प्रोजेक्ट के रिवाइवल को लेकर भी 2004 में और 2006 में कई बार चर्चा हो चुका है, लेकिन किसी भी बार इन एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्टों को रीओपन नहीं किया गया, पर माना जाता है कि एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइप से अमेरिका को कई सारी चीज़ों को सीखने को मिला, जिसका इंप्लीमेंट अमेरिका के द्वारा भविष्य के एयरक्राफ्टों में किया जाएगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।